हेलो गाइस, इस वीडियो में हम देखेंगे किस तरीके से आप वी एस कोड में पाइथन की कोडिंग कर सकते हो और यहाँ पर आप किस तरीके से पाइथन को रन करोगे और किस तरीके से आप पाइथन का सेटअप बनाओगे अपनी वी एस कोड में और कितने तरीके होते हैं पाइथन को यहाँ पर रन करने के और कौन कौन सी आपको प्रॉब्लम्स आ सकती हैं तो उन्हें आप किस तरीके से फिक्स करोगे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। गाइस, यहाँ पर आपको अपना ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है पाइथन डाउनलोड। ठीक है, जैसे आप इंटर करोगे तो आपको इस तरह का इंटरफेस होगा। आपको फर्स्ट लिंक पे क्लिक करना है। ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से भी आप यहाँ पर आ सकते हो। आपको यहाँ पर डाउनलोड पे आना है। ठीक है, डाउनलोड पाओगे तो जैसे आप कर्सर लगाओगे आपको इस तरह का इंटरफेस होगा। आपको Python 3.11.3 पे ये जो लेटेस्ट वर्जन है इस पर आपको क्लिक कर देना। जैसे आप क्लिक करोगे एंड हमारी पाइथन यहाँ पर डाउनलोड हो चुकी है, इसे हम इंस्टॉल कर लेते हैं। जस्ट आपको यहाँ पर आना, जस्ट मैं अपने डाउनलोड वाले फोल्डर में आता हूँ और यहाँ पर आने के बाद इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पर add path dot X E X to path ये आपको ज़रूर करना है। ये add Python dot E X to path ये क्यों करना आपको, ये क्या होता है, इसका मतलब होता है अगर आपने यहाँ पर नहीं किया तो आपको अपना जो पाथ है वो मैनुअल जाके सेट करना पड़ेगा। अगर आपने यहाँ पर चेक कर दिया तो आपका पाथ ऑटोमेटिकली सेट हो जाएगा, आपको मैनुअल सेट करने की जरूरत नहीं है। तो आपको इस पर इस पर ज़रूर चेक करना है, ठीक है, ध्यान से चेक करना है इसे। इसके बाद आपको इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर देना और ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगी। तकरीबन तीन से चार मिनट ये लेगी और उसके बाद इंस्टॉल हो जाएगी। यहाँ पर हमारी जो पाइथन है वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुकी है। तो ऐसे हम देखते हैं, इसे आपको चेक करना है कि हमारी पाइथन सक्सेसफुली इंस्टॉल हुई है नहीं, नहीं हुई है। तो इसके लिए क्लोज कर देता हूँ मैं। और यहाँ पर आपको टर्मिनल ओपन करना है, ठीक है, आपको टर्मिनल ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है पाइथन हाइफन हाइफन वर्जन, ठीक है। इस तरीके से आप इंटर करोगे तो यहाँ पर आपको आपकी पाइथन का वर्जन दिख जाएगा। इसका मतलब है कि हमारी पाइथन सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुकी है। आपको पिप भी देख लेना। पिप क्या, पिप पाइथन का पैकेज मैनेजर होता है। कोई भी जब आप पाइथन का पैकेज इंस्टॉल करोगे तो वो पिप की हेल्प से करोगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख लोगे पाइथन के साथ बाय डिफॉल्ट इंस्टॉल होती है। तो यहाँ पर ये पिप का वर्जन है, तो यहाँ पर हमारी सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुकी है। अब हम क्या करते हैं, वी एस कोड को डाउनलोड करते हैं। तो इसके लिए जस्ट आपको अपने ब्राउजर में आना और यहाँ पर आपको टाइप करना है vscode download. इंटर करोगे, यहाँ पर आपको इस तरह का इस तरह का इंटरफेस होगा। आपको दूसरे लिंक पे क्लिक करना है। ये लिंक पे भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप यहाँ पर आ सकते हो। तो यहाँ पर आपको डाउनलोड फॉर विंडो, और अगर आपका कोई और ऑपरेटिंग सिस्टम है तो आप यहाँ से कर सकते हो, मैक, विंडो, लिनक्स। तो हमारा विंडो है तो हम यहाँ पर क्लिक कर देना आपको, ठीक है। जैसे क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखना आप, ठीक है। तो मैंने ये कर लिया डाउनलोड पहले से, मैं इसे पॉज कर देता हूँ, हमारा काफ़ी ज़्यादा टाइम सेव हो जाएगा। जस्ट मैं अपने डाउनलोड वाले फोल्डर में आता हूँ, अपने डाउनलोड वाले फोल्डर में आता हूँ यहाँ पर, और यहाँ से हम जो वी एस कोड से इंस्टॉल कर लेते हैं। आप इस पर क्लिक करोगे और इसकी पॉलिसी को आप एक्सेप्ट कर लोगे, नेक्स्ट करोगे, और इन पर आप, आपका इस तरीके से होगा, आपको चारों पे इस पर चेक कर देना है, ठीक है। और आपका डेस्कटॉप का आइकन क्रिएट हो जाएगा और इस तरीके से आपको ना चेक कर देना है।
एंड आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना और आपको इसे इंस्टॉल कर लेना। एंड इसके बाद आपको फिनिश पे क्लिक कर देना, ये ऑटोमेटिकली लॉन्च हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ से इसे काट देना, ठीक है, यहाँ से इसे काट देना इस तरीके से आपको, और यहाँ से आपको वापस आना। एंड यहाँ पर मैं एक फोल्डर बना लेता हूँ सबसे पहले यहाँ पर, और न्यू, यहाँ पर मैं करता हूँ Python program, और इसे ओपन करते हैं अपने VS Code में। यहाँ पर आपका इसका आइकन आ गया होगा इस तरीके से आपका डेस्कटॉप पे, इसके आपको इसे ओपन कर लेना जस्ट। और ओपन करने के बाद आपको फाइल में आना है, और फाइल में आने के बाद ओपन फोल्डर पर आपको आना है, और ओपन फोल्डर में आने के बाद हमारा डेस्कटॉप पे था तो यहाँ पे देख सकते हो डेस्कटॉप और डेस्कटॉप, और यहाँ पर हमारा था, अ, Python program, ठीक है, Python program. गाइस जब भी आप कोडिंग करा करो तो एक फोल्डर बना लिया करो, इससे क्या होगा कि आपके जो सिस्टम में रायता नहीं फैलेगा, आपकी जो फाइलें हैं वो एक ही फोल्डर में रहेंगी और आपकी फाइलें इधर उधर नहीं होंगी, मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा रहेगा आपका। तो यहाँ पर आप किस तरीके से Python की फाइल बनाओगे, इसके लिए आप यहाँ से बना सकते हो न्यू टेक्स्ट फाइल, तो इस तरीके से आप कर दोगे एंड इसे सेव कर लेते हैं। यहाँ पर सेव करोगे और इस फाइल का हम नाम रखेंगे, आप कुछ भी नाम रखो, फर्स्ट और प्रोग्राम डॉट पाई के साथ आप इसे डॉट पाई एक्सटेंशन के साथ इसे सेव करोगे एंड इस तरीके से, और यहाँ पर मैं प्रिंट हेलो, ठीक है, हेलो, हेलो वर्ल्ड प्रोग्राम को हम यहाँ पर प्रिंट करते हैं। एंड इसके बाद इसे सेव कर लेना, सेव यहाँ से करोगे आप, सेव कंट्रोल एस से भी आप सेव कर सकते हो। इसके बाद इसके बाद आप इस फाइल को रन कैसे करोगे, इसके लिए आपको थ्री डॉट पर आना और टर्मिनल पर आना और न्यू टर्मिनल पर आपको आना और यहाँ पर आपको टाइप करना है Python, Python क्या कंपाइलर है, और इसके बाद आपको टाइप करना है हेलो, इस प्रोग्राम का नाम, जो भी आपके प्रोग्राम का नाम हो, तो इसका नाम है फर्स्ट प्रोग्राम डॉट पाई, ठीक है। इंटर करोगे तो इसका आउटपुट आ जाएगा, जो भी आपका होगा आउटपुट आ जाएगा यहाँ पर। तो गाइस आप चाहते हो कि, अ, आप यहाँ पर टाइप करके, अ, रन ना करो, आप सिर्फ एक बटन आ जाए उस पर मैं क्लिक करूँ तो मेरा प्रोग्राम रन हो जाए और मुझे यहाँ पर टाइप करना ना पड़े, तो उसके लिए आप क्या करोगे, उसके लिए आपको एक एक्सटेंशन इंस्टॉल करनी पड़ेगी। यहाँ पर आप आओगे, ठीक है, यहाँ पर से आप ऊपर से आप, अ, पाँचवें नंबर पर आओगे इस एक्सटेंशन वाले ऑप्शन पे, यहाँ पर आप क्लिक करोगे और यहाँ पर आप टाइप करोगे कोड रनर, इस तरह की एक्सटेंशन है ये, यहाँ पर इसे आप इंस्टॉल कर लोगे। देख सकते हो कोई भी आपकी, अ, लैंग्वेज हो, जावा हो, सी प्लस प्लस हो, सब में काम आती है, Python हो, इंस्टॉल कर लोगे इसे, जस्ट इंस्टॉल हो गई। जैसे ही इंस्टॉल होगी तो आपको यहाँ पर इस तरह का ऑप्शन विजिबल हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो इस तरह का ऑप्शन विजिबल हो जाएगा। इस पर आप क्लिक करोगे तो आपकी फाइल ऑटोमेटिकली रन हो जाएगी, ठीक है, आपको जरूरत नहीं पड़ेगी कहीं पर भी टाइप करने की, आपकी फाइल ऑटोमेटिकली रन हो जाएगी। जैसे यहाँ पर मैं प्रिंट एक और कर देता हूँ और यहाँ पर Hello everyone, this is first program, और यहाँ पर आप इसे सेव करोगे, कंट्रोल एस से भी कर सकते हो, और इस पर आप रन पे क्लिक कर दोगे। जैसे क्लिक करोगे तो आउटपुट देख सकते हो यहाँ पर इस तरीके से आपका आउटपुट आ जाएगा। तो इस तरीके से कर सकते हो। लेकिन गाइस अब जो vs code को यूज करते हैं उनमें एक प्रॉब्लम्स भी आती है कि यहाँ पर आप टर्मिनल पे टाइप नहीं कर सकते जब तक आप एक सेटिंग्स को इनेबल नहीं करोगे। लाइक जैसे मैंने यहाँ पर एक प्रोग्राम लिख लेता हूँ जिसमें यूजर से वैल्यू लूंगा, तो यहाँ पर मैंने प्रोग्राम लिख दिया है और यहाँ पर एक वेरिएबल है जिसमें हम यूजर से एक वैल्यू ले रहे हैं, ठीक है। ये तो हमारी दोनों लाइन प्रिंट होंगी, हेलो वर्ल्ड की और hello everyone this is first program. और यहाँ पर हम एक यूजर से वैल्यू ले रहे हैं। मैं इसे रन करता हूँ, पहले सेव करता हूँ इसे, और सेव करने के बाद जब मैं इसे रन करूंगा यहाँ से तो आप देखोगे मैं यहाँ से यूजर को वैल्यू दूंगा। लेकिन गाइज अगर आप यहाँ पर टाइप नहीं कर पा रहे हो ना, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, आपको जस्ट फाइल में आना है, ठीक है। और आपको फाइल में आने के बाद प्रेफरेंसेस में आना और आपको आना है सेटिंग्स के अंदर, ठीक है। प्रेफरेंसेस के अंदर के बाद सेटिंग के अंदर आना है और यहाँ से पर आकर आपको सर्च करना है कोड रनर, ठीक है। इंटर करोगे, करने के बाद जस्ट नीचे आते रहोगे, नीचे आते रहोगे और नीचे आते रहोगे, नीचे आते रहोगे और रन इन टर्मिनल, मेरा चेक होगा, आपको चेक कर देना, ठीक है। जैसे आप चेक कर दोगे आप यहाँ पर टाइप कर पाओगे, ठीक है। जैसे मैं टाइप कर पा रहा हूँ, आप भी यहाँ पर टाइप कर पाओगे। अगर आपका चेक नहीं होगा तो आप इसे टाइप नहीं कर पाओगे, ठीक है। यहाँ पर तो आपको इसे चेक कर देना, आपका इस तरीके से होगा और आपको इसे चेक इस तरीके से कर देना है, ठीक है। तो इसे आप कर दोगे तो आप यहाँ पर टाइप कर पाओगे। तो गाइज इस वीडियो में इतना ही, और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आई इनमें प्रोग्राम को रन करने में या कोई वैसी प्रॉब्लम, तो आप मुझे कमेंट करके बता सकती हो, मैं आपके कमेंट का जरूर जवाब दूंगा। और तो गाइज इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो आई हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thanks watching guys.